Hello friends, special dish by sarika के चैनल पर आप सबका स्वागत है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही खस्ते और ढेर सारे लेयर्ड की gujiya. तो इसे दिवाली के टाइम पर बनाया जाता है और इसे महाराष्ट्र में karanji बोलते हैं और इसे नवरात्रि के टाइम पर भी बनाते हैं और दिवाली के टाइम पर भी बनाते हैं। ये बहुत ही ख़ास रेसिपी है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है। और आज मैं जो karanji की रेसिपी बताने वाली हूँ ना, ये karanji मुंह में डालते ही पिघलने लगती है। जैसे आप खारी खाते हैं ना, वैसे ही ये karanji बनती है। खाने में एकदम कुरकुरे और सॉफ्ट बनती है। और, और इसमें लेयर तो देखिए कितनी अच्छी तरह से आई है और एक भी karanji जो है टूटी नहीं है। परफेक्ट लेयर के साथ हमारे कुरकुरे खस्ते karanji जो है बने हैं। तो इस रेसिपी को पूरा देखिए, इजी रेसिपी है, सिंपल मेथड से आप अट्रैक्टिव karanji जो है बना सकते हैं और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, आपको पूरी रेसिपी पता चलेगी। तो चलिए आज की बढ़िया रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही नए नए रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।
gujiya या karanji बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ
2 कप मैदा
और इसके बीच में हम एक छोटे कप से तेल डालेंगे। इसमें तेल जो है ना वो गरम ही डालना है। स्पून से नाप ले तो छोटे स्पून से लेना है, 4 चम्मच इसमें तेल डालना है। आप चाहे तो तेल की बजाय घी भी डाल सकते हैं, दोनों ऑप्शनल है। तेल डालने से भी आपके karanji जो है ना वो बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। इसे लगातार हाथों से मिक्स करना है, करीब 5 मिनट तक इसे मिक्स करना है। हाथों में लेने के बाद इस तरह दबाने के बाद इस तरह लड्डू रेडी होना चाहिए। हाथों में लेने के बाद इस तरह लड्डू रेडी होना चाहिए, तभी जो है हमारा आटा परफेक्ट karanji बनाने के लिए सेट है। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आटा गूंदना है, बिल्कुल इस तरह से। इस आटे को ज़्यादा सॉफ्ट नहीं बनाना है, थोड़ा सा टाइट रखना है। मीडियम सॉफ्ट आटा गूंद कर लेना है, मतलब ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं और ज़्यादा टाइट भी नहीं, मीडियम गूंदना है बिल्कुल इस तरह से। ऊपर से थोड़ा तेल डालकर इसे और भी थोड़ा चिकना बनाएंगे। इस आटे को ऊपर से ढककर करीब 15 मिनट सेट होने के लिए छोड़ देना है। ये सेट हो रहा है ना, तब तक हम स्टफिंग बना लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए गैस पर एक पैन रखेंगे, उसमें हम डालेंगे 1 चम्मच घी और घी पिघलने के बाद इसमें डालेंगे छोटे कप से 1 कप सूखा नारियल और इसे हल्का सा भून लेना है। इसमें हम डालेंगे बड़े कप से 1 कप चावल का आटा और इसे भी अच्छे से रोस्ट करना है।
चावल के आटे के बजाय आप गेहूँ का आटा भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप सूजी भी यूज़ कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शनल है। चावल के आटे का स्टफिंग मुझे अच्छा लगता है, बहुत ही टेस्टी लगता है। उसका अंदर का स्टफिंग जो है ना बहुत ही टेस्टी लगता है, इसलिए मैं चावल का आटा यूज़ कर रही हूँ। इसे लगातार पाँच मिनट चलाना है। स्लो फ्लेम पर ही ये प्रोसेस जो है करना है, क्योंकि चावल का आटा जो है जल ना जाए, इसका आपको ध्यान रखना है। इसे अच्छे से रोस्ट करना है। मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से किशमिश। आप चाहे तो बादाम और काजू भी थोड़े से क्रश करके डाल सकते हैं। एक चम्मच इलायची पाउडर डालना है और अच्छे से मिक्स करना है। रोस्ट होने के बाद इससे बहुत ही अच्छा स्मेल आता है। इसी स्टेज पर हम गैस ऑफ करेंगे। इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। ठंडा होने के बाद इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे और इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप चीनी। पीसी हुई, बारीक पीसी हुई चीनी हम इसमें डालेंगे और अच्छे से मिक्स करना है। ठंडा होने के बाद ही चीनी को डालना है। अगर गर्म रहता है तभी आप चीनी डालेंगे तो मॉइस्चर रिलीज़ होने लगेगा, इसलिए हमें ठंडा होने के बाद ही चीनी डालना है। को जैसा, जैसे स्वीट पसंद है ना वैसे आप कम या ज़्यादा चीनी डाल सकते हैं। मैं यहाँ एक डेढ़ कप चीनी डाल रही हूँ। तो यहाँ मैं ले रही हूँ चार चम्मच घी। तो इसमें हम डालेंगे चार चम्मच cornflour. चार चम्मच घी के लिए चार चम्मच cornflour डालेंगे और इसे लगातार चलाना है। स्मूथ पेस्ट रेडी करना है। बिल्कुल इस तरह से लगातार पाँच मिनट इस तरह से स्पून से चलाते रहना है। बैटर की कंसिस्टेंसी देखिए बिल्कुल इस तरह से होनी चाहिए। घी में cornflour जो है अच्छी तरह से मिक्स होकर स्मूथ बैटर बनना चाहिए। पंद्रह मिनट बाद हमारा आटा बिल्कुल सेट है। ये देखिए इसके ऊपर थोड़े थोड़े डॉट्स दिख रहे हैं ना, तो इससे ही हमें पता चलता है कि हमारा आटा अच्छी तरह से भीग चुका है। इस तरह समान मात्रा में लुई बनाकर रेडी करना है, बड़े-बड़े लुई बनाकर रेडी करना है। यहाँ मैं टोटल सात गोले बना चुकी हूँ। जैसे हम रोटी बनाने के लिए बड़े-बड़े लुई बनाते हैं ना, तो वैसे ही बनाना है। ये लेयर्ड वाली karanji बनाने का मेथड बिल्कुल अलग है, इसलिए पूरा वीडियो देखिए, भी आपको जो रेसिपी है ना तो पता चलेगा। इसमें से एक गोला लेना है और ऊपर नीचे थोड़ा आटा लगाकर बिल्कुल इस तरह से बेलना है। बिल्कुल इस तरह से बड़े-बड़े रोटी बनाकर रेडी कर लेना है। जैसे हम रोटी बनाते हैं ना वैसे ही इसे रोटी बनाना है, जितना हो सके उतना पतला आपको बेलना है। ये देखिए हमारी रोटी रेडी है। इसे साइड में रख लेते हैं और इसी तरह से दूसरा गोला लेना है और ऊपर नीचे आटा लगाकर बिल्कुल इस तरह से बेलना है। सारे इसी तरह से सारे रोटी को रेडी करके लेना है। हमारे सारे मैदा के रोटी रेडी है। इसमें, इसमें से एक रोटी लेंगे और ऊपर से घी और cornflour का बैटर जो हमने बनाया था ना, तो वो इस तरह से लगाना है। बिल्कुल इस तरह से हल्के हाथों से लगाना है।
ऊपर से थोड़ा मैदा स्प्रिंकल करेंगे, थोड़ा सा ही करना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। इससे इससे क्या होता है कि लेयर आपके अच्छे आते हैं। अब हम इसके ऊपर दूसरा वाला रोटी रखेंगे। इसी तरह से बैटर को लगाएंगे और थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल करेंगे और इसी तरह से एक के एक के ऊपर एक रोटी रखना है, बिल्कुल इस तरह से। टोटल मैं यहाँ सात रोटियाँ रख चुकी हूँ। इसी तरह से धीरे धीरे रोल करना है, बिल्कुल इस तरह से। इस तरह से धीरे धीरे रोल करना है, बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए ये रोल कितनी अच्छी बनी है। इसे आगे पीछे थोड़ा घुमाना है, ऐसे ऐसे करना है। इसमें जो भी एयर बबल्स हैं ना वो पूरे निकल जाते हैं और आपके karanji में लेयर अच्छा आते हैं, इसलिए आगे पीछे थोड़ा घुमाना है इस तरह से। और चाकू की हेल्प से इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में काट लेना है, बिल्कुल इस तरह से। इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे और ऊपर से ढक्कन क्लोज करके साइड में रखना है। और इसमें से एक रोल लेंगे और धीरे से इस तरह प्रेस करना है, ऊपर से प्रेस करना है इस तरह से। मैंने रोल कैसे रखा है ये आपको देखना बहुत ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी टिप है क्योंकि इस पे ही आपके karanji जो है लेयर डिपेंड है। इस पे ही आपके जैसे आप रोल करते हैं ना उस पर ही आपके karanji के लेयर डिपेंड है। धीरे से इस तरह से प्रेस करना है और ऊपर नीचे आटा लगाकर बिल्कुल इस तरह से बेलना है। पूरी के साइज़ में इस तरह से गोल बेलना है और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच के करीब स्टफिंग। जैसे आपको कम ज़्यादा स्टफिंग अंदर अच्छा लगता है वैसे आप ऐड कर सकते हैं। इसमें ऐड करना है और एक साइड से थोड़ा दूध लगाना है। दूध लगाइए, अदरवाइज़ पानी लगाइए। दूध लगाकर दोनों साइड को इस तरह से मिलाकर दबाना है, बिल्कुल इस तरह से प्रेस करना है। आपको इसे बहुत ध्यान से और बहुत अच्छी तरह से प्रेस करना है क्योंकि तेल में डालने के बाद इफ फट ना जाए, इसका आपको ध्यान रखना है, इसलिए पहले ही आपको अच्छी तरह से प्रेस करना है। इसी तरह से और एक karanji बनाकर दिखाती हूँ। इसी तरह से और एक रोल लेना है और इसे इस तरह से प्रेस करना है और ऊपर नीचे आटा लगाकर बिल्कुल इस तरह से बेलना है और अंदर स्टफिंग ऐड करके साइड में थोड़ा सा दूध लगाकर इसे इसी तरह से प्रेस करना है। इसी तरह से सारे karanji को रेडी करके लेना है। आप देख सकते हैं हमारे सारे karanji बिल्कुल रेडी है, इतनी सुंदर दिख रही है। चलिए अब हम चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। तेल जो है ना वो मैंने ऑलरेडी गर्म करने के लिए रखा था, तो तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो इसमें हम इस karanji को धीरे-धीरे फ्राई करने के लिए डालेंगे और धीरे-धीरे ऊपर से इस तरह से karanji के ऊपर तेल डालना है, बिल्कुल इस तरह से। आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसके ऊपर कितने बढ़िया लेयर्स आ रहे हैं और इसे धीरे धीरे को फ्राई करना है, क्योंकि पेड़ की karanji बहुत ही नाजुक रहती है, इसलिए इसे धीरे से पलटना है और इसे धीरे धीरे फ्राई करना है। ये देखिए कितने सारे लेयर्स आए हैं और आप इस लेयर्स को काउंट भी नहीं कर सकते, इतने सारे लेयर्स आए हैं और खाने के बाद तो मुंह में पिघल ही जाएगा, इतने क्रिस्पी बने हैं। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपकी रेसिपी बहुत ही परफेक्ट आएगी, मेरी गारंटी है। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने पर हम इसे निकालेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है। तो इसी स्टेज पर हम इसे निकाल लेते हैं। तो इसी तरह से बाकी के सारे karanji को फ्राई करके लेना है। सारे karanji को फ्राई कर लिया है। ये देखिए हमारी karanji में कितने सारे लेयर्स आए हैं और खाने में बहुत ही खस्ते लगते हैं। आपको एक karanji तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी क्रिस्पी बनी है। हमारे खस्ते ढेर सारे लेयर्ड के मुंह में डालने के बाद घुल जाने वाले karanji बिल्कुल तैयार है। रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए और ऐसे ही नए नए रेसिपीज़ देखने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय, फिर मिलते हैं ऐसे ही नए नए रेसिपीज़ के साथ।